कि अफ्लो दोस्तों कल आप लोगों को Number sister पढ़ाया था और उस्दें आपको प्राकर्तिक शंख्याएं थे नेश्टर टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं आपको नेश्रल नंप्रस क्या होते हैं और कल आपको परिमेश्क्याएं परिमेश्क्याएं पढ़ायी देखिंगों क्या है प्राकृतिक संख्या है यह संख्या है जो एक दो तीन चार पांस सभी प्राकृतिक संख्या होती है ठीक है नेचिरल नमबर इकल टु ओन तू ठी अनन कांट नए क्या सकते हैं इतनी प्राकृतिक संख्याओं के गुड़ āp प्राकर्तिक संख्याओं के गोड़ नमबर एक है इसमें शंबरक नियम शंबरक नियम यह क्या होता है दो प्राकर्तिक संख्याओं का जोड़ एक प्राकर्तिक संख्याओं का जोड़ प्राकर्तिक संख्या होता है दो प्राकर्तिक संख्याओं का जोड़ एक प्राकर्तिक संख्या होता हूँ नंबर दो सहेचर्नियम किसे कहते हैं कोई भी तीन प्राकर्तिक संख्या है ठीक है एक वी तीन प्राकर्तिक संख्या होता है एकल टू ए प्लस बी प्लस सी यह सहचर नियम हो गया है पुडांग संख्याय का होता है नमबर तीन इंटीजर नमबर्स इंटीजर नमबर्स पुडांग संख्याय के उडांग संख्याय कि इंटीजर नमबर्स यह किसे करते हैं इसको जैड से रिप्रेजेंट करते हैं जैड इकल दू ये इसका सिम्बल है जैड इसमें पुडांग संख्याय में माइनस के और जीरो से लेके वन तू ऐस तरह से ड़ाड़ अनद्ट मतलब माइनस में अनंत माइनस इन्फनीटिव से पॉजटिव इन्फनीटिव तक पुड़ांग संख्या होती है नमबर चार है सम संख्या है अधाथ इविन नमबर इविन नमबर शंख्या है संख्या बेशंख्या होती है जो दो से पूरता विभाज हो जाती है जैसे दो है चार है आठ छै आठ दस बारा इस प्रकार इटी सी आदी शंख्या है नमबर पांच है विशंख्या है विशंख्या है और नमबर और नमबर वे शंख्या है जो दो से पूरता विभाज नहीं होती है उन्हें विशंख्या कहते हैं दो से पूर्ता विवाज नहीं होती है जैसे एक है तीन है पांच है साथ है डाट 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 इस प्रकार आपको आप नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पढ़ाएंगे अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए थैंक यू दोस्ताइब